तो गाइस एक बार फिर से आप सभी के लिए बहुत बड़ी वैकेंसी निकली जा रही है, जो कि है आपकी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से। तो भारतीय विमानन पत्तन प्राधिकरण की तरफ से एक बहुत अच्छी वैकेंसी निकल के आ रही है। तो जिन स्टूडेंट के पास ग्रेजुएशन की डिग्री है और जो आपकी ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में पास कर चुके हैं, चाहे वो किसी भी ऑनर्स में पास कर चुके हैं, उनकी ग्रेजुएशन की पास आउट डिग्री होनी चाहिए, उनके लिए बहुत अच्छा सुनहरा ऑप्शन है और बहुत अच्छी वैकेंसी है और काफ़ी अच्छी आपकी सैलरी भी प्रोवाइड करेगी। तो काफ़ी अच्छा मौका रहने वाला है इसमें ज्वाइन होने का। तो ज्वाइन होने की पूरी प्रोसेस को समझेंगे और हम ये भी बताएंगे कि इसमें क्या-क्या आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। और हाँ, एक बहुत बड़ी बात है कि जिन स्टूडेंट के पास आपकी एनसीसी की डिग्री है उनके लिए बहुत अच्छा मौका रहने वाला है। उनका एग्जाम नहीं होगा, वो उनकी डायरेक्ट ज्वाइनिंग होगी। तो जिन स्टूडेंट के पास आपकी एनसीसी की डिग्री होगी उनका डायरेक्ट यहाँ पे ज्वाइनिंग लगने वाला है। तो बहुत अच्छा वैकेंसी रहने वाला है। तो जिन स्टूडेंट के पास IT sorry NCC की डिग्री होगी उनके लिए बहुत अच्छा रहने वाला और सभी के लिए भी अच्छा होने वाला है, क्योंकि ये अच्छी खासी सैलरी आपको प्रोवाइड करेगी, तो काफ़ी अच्छा रहने वाला। तो चलिए हम इसकी डिटेल्स में बात करेंगे, क्या क्या इनका प्रोसेस होगा और सारी प्रोसेस को समझेंगे। अगर आप वीडियो में नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, क्योंकि इस पर आपको डेली का आपको अलग-अलग प्रकार की आपकी जॉब की नोटिफिकेशन मिलती रहती है। तो अगर आपको किसी भी फील्ड में, आपको किसी भी जगह आपको जॉब करनी हो, चाहे वो बिहार हो या किसी भी स्टेट में, आपको किसी भी नई कंपनी में आपको ज्वाइन करना हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आपको एक महीने के अंदर आपको ज्वाइनिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी आपको, क्योंकि बहुत सारी कंपनियों के वैकेंसी आती रहती है, उनका मैं वीडियो बनाता रहूँ। तो आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। तो उम्मीद है कि आप सब्सक्राइब कर दिए होंगे। तो वीडियो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे एप्लीकेशन आर इनवाइट, आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन आर इनवाइट फ्रॉम, है ना, energetic and medically fit Indian nationals who have passed graduation और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन if any stream. तो अगर आप एनी स्ट्रीम, किसी भी स्ट्रीम से अगर आप पास आउट हैं तो इस वैकेंसी के लिए आप बिल्कुल अच्छी तरह से एलिजिबल हैं। और हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कोई भी स्ट्रीम में आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ऊपर से यहाँ पे देखिए, अगर आप S C S T candidate हैं, और हाँ ये भी है कि आपको जो है यहाँ पर मिनिमम, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी मिनिमम जो है आपकी सिक्सटी परसेंट मार्क्स होनी चाहिए आपकी ग्रेजुएशन में। उसके बाद अगर आप S C S T candidate हैं तो उसके लिए यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंट आपकी रखी गई है। तो अगर आपकी S C S T candidate है तो फिफ्टी फाइव परसेंट आपकी है तो, तो भी, तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। उसके बाद अगर हम इसकी लास्ट डेट की बात करें तो आपकी लास्ट डेट रखी गई है नाइनटीन थर्टी, मतलब उन्नीस मार्च तक इनकी लास्ट डेट है। उन्नीस मार्च तक आप रात में आप ये ग्यारह बजे तक अब इस फॉर्म को, बारह बजे तक अब इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें कि किस वैकेंसी की पर्पज़ क्या है, तो यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी स्कैनर। तो अगर आप एयरपोर्ट पे गए होंगे तो वहाँ पे देख सकते हैं आपकी जो चेकिंग होती है एयरपोर्ट पे, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे होंगे, इसकी जो चेकिंग होती है इस तरह से आपकी वहाँ पे स्कैनर होगी, आपकी इसके बॉडी स्कैनर होगी, तो उसी में आपकी जो ज्वाइनिंग लगने वाली है। यहाँ पे देखिए और एक बड़ी बात यहाँ पे देख सकते हैं, हम दिखा देते हैं थोड़ा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे इन्होंने साफ मेंशन कर रखा है कि फ्रेशर ऑन फिक्स टर्म, तो फिक्स टर्म के लिए होगी, वो भी कब के लिए होगी, देखिए contract basis for a period of three years. तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक थ्री इयर्स की जॉब रहने वाली है। अगर हाँ थ्री इयर्स में आप बेटर परफॉर्म करते हैं आप, तो आपकी कंपनी के द्वारा आप, आपके बारे में सोचेंगे और आपकी ज्वाइनिंग मतलब आपकी जो जॉब होगी वो आपकी इंक्रीजमेंट देख मिल भी सकती है, ना भी मिल सकती है, लेकिन हाँ फिक्स टर्म आपकी थ्री इयर्स की होगी और उसमें भी कुछ कंडीशन डाल रखा है। तो चलिए हम उन सारी कंडीशन को देखते हैं कि क्या कंडीशन है इन थ्री इयर्स की जॉब के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे कितनी है आपकी, यहाँ पे देख सकते हैं आपकी 400 करीब वैकेंसी यहाँ पे है, देखने को मिल रही है। उसके बाद सिक्योरिटी स्कैनर फ्रेशर के लिए है। चलिए हम आगे देखते हैं इनका। देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस जो रहने वाली है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि काफ़ी थोड़ी एप्लीकेशन फ़ीस ज़्यादा देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं करीब सेवन हंड्रेड अप्रॉक्स एप्लीकेशन फ़ी मांगी गई है। यहाँ पर देख सकते हैं आपकी सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फ़ी है। अगर आप एस सी और एस टी और वोमेन, मतलब अगर आप गर्ल्स कैंडिडेट हैं तो इसके लिए आपकी कोई फ़ी नहीं लगने वाला है, आपको नो फ़ी रहेगी। उसके बाद हम बात करें कि एज लिमिट की क्या है, एज क्राइटेरिया की। उसके बाद हम देखिए एज की बात करें तो हम यहाँ पे एज जो है मांगी गई है आपकी not more than twenty seven years इतना डेट में, तो इतना के डेट में आपकी सत्ताईस सॉरी ट्वेंटी सेवन ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद हम एज रिलैक्सेशन की बात करें तो फाइव इयर्स आपको S C S T candidate तो मिल जाएगी, अगर आप ओ बी सी कैंडिडेट हैं आपको थ्री इयर्स की छूट मिल जाएगी। उसके बाद हम आगे देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाली है। तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में हम जानते हैं कि यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसेस जो है, the eligible candidate have to fill online application from through the application sorry through the official website. आप देखिए इन वेबसाइट पे आप जाके इनके फॉर्म को डाल सकते हैं, हम डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे इसकी वेबसाइट। उसके बाद under career column again against engagement advertisement इतना इतना इतना, तो आप इनके थ्रू आप एप्लीकेशन ऑनलाइन डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए only the following to be attach with the applications. तो एप्लीकेशन में क्या क्या अटैच करना है, तो देखिए tenth standard matricul matriculation only certificate, तो यहाँ पर देख सकते हैं टेंथ की ओनली सर्टिफिकेट आपकी आपको अपलोड करनी होगी। उसके बाद देखिए ग्रेजुएशन, यहाँ पर देख सकते हैं ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट डिग्री, और, और provisional degree certificate, graduation marksheet, उसके बाद कास्ट कैटेगरी की जो सर्टिफिकेट होगी वो, उसके बाद आधार कार्ड यहाँ पे, उसके बाद तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट में paste one recent passport size coloured photograph and application form, उसके बाद आपकी एक कलर फोटोग्राफ होनी चाहिए। उसके बाद एक्स सर्विस मैन है तो अटैच डॉक्यूमेंट आपको अटैच करना होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट रिलेटेड नंबर यहाँ पर देख सकते हैं पॉइंट नंबर 16 है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी आपकी ऑनलाइन मोड होगी, तो ऑनलाइन मोड आपको एप्लीकेशन फ़ी जमा करनी है। उसके बाद latest passport size, latest passport size colour photograph maximum आपको 20 के बी के अपलोड करने होंगे। उसके बाद आपकी सिग्नेचर अपलोड होगी जो कि 20 के बी साइज में आपको अपलोड करने हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट में यहाँ पे आप इस वाले नोटिस बोर्ड को देखेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं the short listed candidate will have to undergo the following procedure before engagement as per sequence to be decided by the company. तो आप नीचे जो भी निम्नलिखित बातें दी गई हैं उनको आप फुलफिल करेंगे तो भी आपकी कंपनी के द्वारा आपको, आपको शॉर्ट लिस्टेड करने वाले हैं। तो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड करने की क्या-क्या टर्म एंड कंडीशन होगी तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप जो भी फुलफिल करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ मेंशन अच्छे से है कि आइस कलर ब्लाइंडनेस एग्जामिनेशन, जो भी आपकी कलर ब्लाइंडनेस हो बाकी होगी वो एग्जामिनेशन आपकी करनी की जाएगी। उसके बाद should have impaired vision and hearing ability, तो आपकी जो सुनने और देखने की क्षमता हो वो प्रॉपर अच्छी होनी चाहिए, आपकी कलर विजन नहीं होनी चाहिए, जो भी हो विजन मतलब सुनने और सुनने और समझने की क्षमता बहुत अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद एबिलिटी फॉर रिकॉग्नाइज ऑब्जेक्ट, बाकी बात object highlighted by the x-ray equipment. तो आप देखे होंगे जब भी एक्सरे कराने कोई डॉक्टर के पास जाते हैं तो वहाँ पर देख सकते हैं एक्सरे में जो पॉइंट अंकित होते हैं वहाँ पर देखिए छोटे छोटे अक्षर में एक्सरे में जो भी पॉइंट अंकित होते हैं वो आपको अच्छे से पढ़ने में होने चाहिए, क्योंकि जब आप वहाँ पर स्कैन करेंगे, स्कैन करने के बाद जो आपकी जो फोटोकॉपीज़ निकाली जाएगी तो वहाँ पे आपकी रीडिंग करनी होगी कि वहाँ पे फोटोकॉपी सॉरी एक्सरेज कॉपी में आपकी, तो फाइनली आपको एक्सरे में जो भी लिखा होगा वो आपको अच्छे से, तो वहाँ पे आप देखिए एक्सरे में आपको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से पढ़ना होगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए good oral and examination communication skill, तो आपकी जो ऑरल ली जाएगी, आपको जो डायरेक्ट इंटरव्यू जिस तरह का होता है वहाँ पे आपको एक नॉर्मल आपको ये जो बातचीत। इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए good physical strength and ability, तो आपको फिजिकल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, आपको मजबूत होनी चाहिए। उसके बाद देखिए, उसके बाद हम नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक नोट्स में आपको यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि no T A D A shall be payable for attending the examination interaction medical examination. तो देखिए आपको कोई भी टी ए डी ए वगैरह दे भत्ता नहीं होगा जब आपकी एग्जामिनेशन होगी, और बाकी बात आपकी जो मेडिकल एग्जामिनेशन होगी जो भी होगी, इंटरेक्शन जो भी आपकी पूछताछ वगैरह वाइवा वगैरह जो भी आपकी इंटरव्यू वगैरह कराई जाएगी, कम्युनिकेशन स्किल आपकी जांच की जाएगी, तो वहाँ पे आपकी कोई भी आपको देय भत्ता कंपनी की तरफ से नहीं होगा, आपको खुद का पैसा खर्चा करने पड़ेंगे जब आपकी एग्जाम देने जाएंगे वगैरह। ये तो ऐसे तो होता है, लेकिन इन्होंने मेंशन कर रखा है। इसके बाद चलिए हम एग्जामिनेशन पैटर्न को समझेंगे। एग्जामिनेशन में क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए written examination shall be conducted followed by the retraction and document verification, जो भी है inform call letter to be send on the registered email. तो मेल पे आपको सेंड कर दी जाएगी आपकी जो, जो भी आपकी, जो आपकी जो एडमिट कार्ड वगैरह होगी, जो भी आपको सारी कॉल लेटर आपको मेल पे आपकी सेंड की जाएगी। कैंडिडेट्स हैविंग एनसीसी, देखिए यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है candidates having NCC C level certificate, तो आपके पास अगर सी लेवल की सर्टिफिकेट है तो may be expected from the appearing in written examination, written examination and can be directly be call for informi interaction subject to medical fitness and good physical strength. तो आपकी सबसे पहले यहाँ पे ना एग्जामिनेशन होगी, एग्जामिनेशन और जिन कैंडिडेट के पास एनसीसी की सी लेवल की सर्टिफिकेट है उनका एग्जाम नहीं कराया जाए, मतलब जा सकता मतलब नहीं ही होगा उनका एग्जाम। बाकी बात आपकी मेडिकल फिटनेस वगैरह सब जांची जाएगी, उसके बाद आपकी एज ए ज्वाइनिंग मिल जाएगी। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट है आपके एग्जाम में परसेंटेज लाने की, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे देखिए पाँच नंबर में देखिए the minimum percentage of passing marks in the written examination to be conducted by the company shall be sixty percent. तो देखिए आफ्टर आपकी रिटन एग्जामिनेशन के बाद आपकी जो होगी the minimum percentage of passing marks and written examination shall be conduct. देखिए पाँच नंबर में आपकी जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे तो आपकी जो एग्जाम होगी, एग्जाम कराने के बाद आपकी जो एग्जाम में आपको मिनिमम मार्क्स रखी गई आपको सिक्सटी परसेंट लाना अनिवार्य है। अगर आप सिक्सटी परसेंट से कम लाते हैं तो उसमें आप ऐसे ही डिसक्वालीफाई कर जाएंगे। उसके बाद written examination shall be qualify one and आपकी जो देखिए उसके बाद अगर आप एस सी एस टी वगैरह हैं तो उनके लिए आपकी जो फिफ्टी परसेंट रखी गई है, तो आप अगर आप सॉरी परसेंटेज मार्क्स नहीं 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 सॉरी, अगर आपकी देखिए यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा मेंशन नहीं हो रखा है, यहाँ पर देख सकते qualify and minimum number of percentage marks in instruction shall be fifty percent. देखिए जो आपकी जो वार्तालाप रखी गई है, आपकी जो जो भी इंटरव्यू वगैरह में जो आपकी जो बोलने की क्षमता वगैरह आप ये जांचने के बाद उसमें आपको फिफ्टी परसेंट लाना होगा। उसके बाद based on marks obtained on the candidate be instruction list provisionally selected. तो आपकी जो वार्तालाप में देखी जाएगी आपकी, उसके बाद इन दोनों प्रक्रिया को फुलफिल करने के बाद ही आपको शॉर्ट लिस्टेड होंगे। तो शॉर्ट लिस्टेड के बाद आपकी मैरिड वगैरह जो भी लगेगी। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं तो देखिए सिलेक्शन स्टार्टिंग पोस्टिंग वगैरह तो जो भी आपकी कंपनीज के द्वारा जहाँ भी कराई जाएगी वहाँ पे आपकी होगी। उसके बाद रिजर्वेशन की बात करें, यहाँ पे इन्होंने छः नंबर में कर रखा तो ये रिजर्वेशन जो होगी जो भी आपको मिलने की होगी वहाँ पे आपको मिल जाएगी। उसके बाद पे एंड अलाउंस की बात करें तो देखिए आपको यहाँ पर देखिए ऑल यहाँ पे अच्छे से मेंशन कर रखा है, यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑल द प्रोविजनली सेलेक्टेड जो आपके ज्वाइंट कैंडिडेट्स बिगिंग फ्रेशर, आपको जो थी फ्रेशर के नाते आपको जो सैलरी प्रोवाइड करेगी वो आपकी fifteen thousand per month. Therefore on the passing requirement. देखिए यहाँ पे क्या है कि फर्स्ट टाइम आपको जो है ना फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ आपको सैलरी प्रोवाइड करेगी जब तक आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट ना हो जाए। तो इसमें ट्रेनिंग है तो आपको छः मंथ की ट्रेनिंग करवाई जाएगी। छः मंथ की ट्रेनिंग के बाद आपकी जो है ना छः मंथ की ट्रेनिंग के बाद आपको एक एग्ज़ाम लिया जाएगा। एग्ज़ाम लेने के बाद आपकी जो है ना, अगर आप एग्ज़ाम में वहीं डिसक्वालीफाई हो जाते हैं, आपकी एक नॉर्मल एग्ज़ाम होगी जो भी आपकी ट्रेनिंग में सिखाया जाएगा उसी के अकॉर्डिंग आपकी एग्ज़ाम ली जाएगी। एग्ज़ाम में आपको अच्छा परफॉर्म करना होगा। आपको एग्ज़ाम में भी कुछ है कि आपको इतना लाना होगा मिनिमम, तो आप जो कैंडिडेट उसको क्वालिफाई कर जाएंगे उसी को यहाँ पे तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रखा जाएगा, अन्यथा आपको नहीं रखा जाएगा। आपको सैलरी आपको इससे घटा भी दिया जाएगा और नहीं भी रखा जाएगा। तो यहाँ पे तो यहाँ पे आपको छुट्टी भी कम है जब तक आपकी ट्रेनिंग चलेगी। आपको सिक्स मंथ की ट्रेनिंग के बाद ही आपको एज अ डिसाइड होगा कि आप एग्जाम में क्वालिफाई करने के बाद ही आपको जो तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट पे रखा जाएगा। तो वो जो तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट है उसमें देखिए यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, यहाँ पे देखिए कि तीसरे साल का जो होगा, यहाँ पे देखिए ये आपकी जो मंथली होगी, आप यहाँ पे passing all the certificate sorry certification examination यहाँ पर देखिए उसके बाद पर मंथ आपकी सैलरी जो होगी, अगर आप मान लीजिए अच्छे से क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको तीस हज़ार रुपया पर मंथ आपको salary first years and the second years आपकी जो सैलरी स्टार्ट होगी वो थर्टी टू थाउजेंड, उसके बाद आपको जो थर्ड ईयर्स होगी वो आपको thirty four year thirty four thousand per month आपकी सैलरी प्रोवाइड की जाएगी उसकी तरह। बाकी बात लीव वगैरह पर कंपनी के रूल के द्वारा जो भी आपकी लीव वगैरह होगी वो आपको मिलेगी। आपको बाद उसके बाद द पी एफ वगैरह ये सब वो सब तो है। बाकी बात अब देख सकते हैं आपकी अठारह लीव वगैरह कितना लीव अगर कंपनी की तरफ से मिलेगी वो सारी है। यहाँ पे लीव अट्ठारह है, बारह हाफ पे लीव है, उसके बाद सी एल वगैरह है, आर एच वगैरह, तो ये सारी कंपनी की फैसिलिटी है। तो वो भी आपको जो है जिस, जिस तरह से अदर जॉब में आपको दी जाती है उस तरह से इसमें भी आपको मिलेगी।
उसके बाद हम नेक्स्ट बात करें तो ये इस तरह की है। तो अगर आप इच्छुक हैं तो इसमें आप ज़रूर अप्लाई करें। जो आप मान लीजिए आप तीन साल के कॉन्ट्रैक्ट पे जाते हैं, अगर आप देख सकते हैं आपकी पे स्केल भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रही है, तो जिन्हें तीन साल में अच्छी खासी जॉब चाहिए, मतलब पैसा चाहिए, तो वो इसमें जा सकते हैं। बाकी आपकी डिपेंड है आप ऊपर कि आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे तो ठीक है, वरना तो आप कोई बात नहीं है। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएंगे। तो अगर आप इसमें जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, फॉर्म भरने के लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो जिन कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं तो जाएंगे। बाकी बात चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको नेक्स्ट इसी प्रकार की अलग अलग प्रकार की अलग अलग कंपनियों में परमानेंट वैकेंसी जो आती है उसके रिगार्डिंग आपको वीडियो मिलती रहे। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नए वीडियो में फिर नए आपके वैकेंसी के साथ। तो वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताएंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं किसी नए वीडियो में।